हलो टू आल तो आज मैं कर रही थी सुबा सुबा सफाई अच्छी तरह घर की और मुझे मिला मेरा एक जादू का पटारा सोच रहोगे कि आप इसमें क्या है ये मैं लेकर आई थी अपनी मम्मी के घर से मतलब कि अपने माई के से थोड़ा टाइम पहले लेकर आई हूँ और ये है मेरे बचपन की कुछ यादे और आज मैं आपको शियर करूँगी कि इसके अंदर मैंने क्या रखा है तो नेखना चाहोगे है कैपल इसकी हुआ सुमते है आप सोचो कि कौन से चिल्लड कठे करे हुए इसने नहीं चलो तो मैं इसको ओपन करती हूँ और फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि इसके अंदर क्या है अरे बुआ इसमें तो सच में ही चिल्लड ही चिल्लड है यह जादू का पटारा तो नहीं लग रहा है यह देखिए अ समय कर दरका हुआ है तो मैं आपको इसको में खोल कर दिखाती हूं कि ये पटारा इतना मेरे लिए इंपोर्टेंट क्यों है ये रेखिए ये आज कल के बच्चों ने तो शायद इसको देखा भी नहीं होगा तो मैं सोच रही हूं कि मैं अभी पार्थ को वाज मारती हूं और इसको दिखाती हूं कि मैंने इसमें क्या क्या अपने ये तो कि मैंने उसे कभी दिखाये नहीं है ये सब तो मैं इसको वाज मारती हूं पहले इसको सेट कर लेती हूं मैं इसको पूरा तो ये देखे ये है मे चोई क्या काला सा सिक्का है यह देखिए यह है वन रुपी का कॉइन जो की बिफोर इंडिपेंडेंस से पहले का है यह इसकी मैं आपको इयर दिखाती हूं 1906 और अब चल रहा है 2021 इत मींस यह 115 साल पुराना है यह शायद मुझे मेरी नानी ने दिया था और उनके पास कहा से है यह मुझे नहीं पता तो यह देखाती हूं यह है एक रुपे का सिक्का सबसे पुराना तो मैं इसे यहां रख देती हूं इसके बाद मैं लेती हूं यह देखिए यह भी एक रुपे का सिक्का है यह भी बहुत पुराना है और इसको तो मैंने यूज किया हुआ है मुझ मेल वहां हम एक रुपए खर्ची मिलती थी तब में लड़ते थे की यह वाला सिक्का मेल वूंगा और इसके साथ होता था यह वहाला सिक्का को यह देखिए इसका है नाइन टीन एटिफाई और मैंने पहले सिक्का रखा दा इसका है 1976 तो यह जो अभी मैंने सिख्के रखे हैं यह सारे अभी यह 115 साल पुराना यह है करीबन 25 फ्लस 15 यह 41 साल पुराना है सिख्का यह देखिए यह भी 35 यह ओल्ड कोईन है और अब दिखाती हूँ मैं 1 रुपीज का यह देखिए यह भी 1 रुपीज का कोईन है यह तो अभी भी चलता है यह वाला सिख्का यह देखिए और एक कोईन और था मेरे पास यह देखिए तो यह है सारे वन रुपी कोईन तो अब मैं आपको दिखाती हूँ कुछ और पुराने कोईन्स जैसे की यह देखिए 5 पैसे कोईन 10 पैसा 3 पैसा 50 पैसा मैं इसको एक बार सबको सेट कर देती हूँ फिर मैं आपको यह दिखाती हूँ मैंने कर लिया है सब कुछ सेट तो मैं अब अब आवाज मारती हूँ बच्चों को देखती हूँ कि यह क्या कहेंगी क्या है यह तो मैं आप जा मारती हूँ पार्त लविश आजो तुम्हारे लिए एक चीज है यह आप अब को एक चीज दिखा रही हूं यह देखो यह है हमारा मैजिक यह क्या चिल्लण नहीं है कि कभी देखे भी नहीं होंगे तुमने और तो मैं तुम्हें दिखाती हूं यह देखो यह जो कॉइन है मेरे हाथ में यह है 115 साल पुराना हाथ में लेकर देखो यह देखो इतना पुराना कॉइन है अब मैं सोच रही हूं मैं इसको वेबसाइट में किसी में सेल कर दूं क्यूंकि मेरी बहुत पुरानी कलेक्शन है यह देखो यह भी वन रुपी यह हमें जब इंडिपेंडेंडेंस नहीं मिली थी उससे भी पहले का कॉइन है यह दादी भी नी दादू भी नी कोई भी पैदा भी नहीं हुआ था उससे भी पुराना कॉइन है यह तो यह आप पर का चाहिए यह मेरी नानी ने दिया था और नानी को पता नहीं कहां से मिला था शैद उने उनकी नानी से मिला और जो यह वाला कॉइन है यह भी 41 21 years old coin है यह देखो मतलब कि जब मैं भी नहीं हुई थी पापा भी नहीं हुए थे दादू हो गए थे मगर तो यह देखो यह हमारी कलेक्शन और यह वाले कोईन तो मेरे को लग रहा तुमने कभी हमने तो इसे शायद यूज शायद इसको मैंने भी यूज नहीं किया हुआ य इस देखो यह हैं 3 पैसे का कौईन और ये कैसा हुआ हा हा हुआ यह देखा फूल जयہओ चैप भी है इसमें यह थे ऐटेन से कौई Important डंव अर अब तुमने देख है ये वले कोईन और ये वले कोईन और ये फाइफ रुपीस का कोईन ये बे यूज हुआ भून और इन्गोल्व का कोईन थे हैं ये जो Ya है यह देखो 10 के मैं इतनी पूरानी कलेक्शन में मेरे पास है इसकी है यह देखो तो मैं एक वर सब डिटेल में दिखाती हूं चोटे से पहले के लोग समालते कैसे होगे हाँ देखो 10 पैसे का कॉइन कितना छोटा है उल्टा हम इसको नया दस पैसा कहते थे पुराने में यह होते थे 10 पैसे यह देखो 25 पैसा यह देखो यह कितना है यह है 10 पैसे की कौइन पहले कि लोगों की समभाल के तनी अच्छी होती हों इतने चोटे-चोटे से को इसका बहुत कुछ आ जाता था इसलिए वह समभाल कर रखते थे और सबसे बड़ी बात है कि उस ट्रह पैसों की वेल्य होती थी लोग बहुत महनत से कमाते थे तो इसलिए बहुत पैसे संभाल करकते थे यह रेखो स्वाइफ पैसे का कोईन तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी क्योंकि मेरे क्यासते जो कोईना अभ्यूस करते हैं कुछ दिनों बाद भी ऐसी एंटिक हो जाएंगे फिर जो आगे आने वाली हमारी जनरेशन्स है वो भी यही गएगी अरे वाद टैन रुपीस का भी कोईन होता है क्योंकि शायद उस टम टैन रुपीस कभी कुछ नहीं आएगा जब हमारी जनरेशन आगे बढ़ेगी जब हम शायद इस दुनिया में नहीं होंगे तब यह भी कोईन जो है यह एंटीक पन चुके होंगे जैसे अब जीनों ने यह वाला कॉइन यूज किय कोना है वन वन फाइफ इयर्स ओल्ड उनमें तो गाइन यह बिटा यह देखो यह होता है राइना स्पोर्स हिंदी में से कहते हैं गैंडा तो यह देखें यह है हमारी कलेक्शन अगर आपको मेरी ममा की कलेक्शन अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी इस वीडियो को धेर सारे लाइक दीजिए सब्सक्राइब भी कर दीजिए हमारे चैनल को जिसका नाम है पारदेश मॉम